प्रिय दर्शकों कबरों की और बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें ये बिलकुल फ्री है इससे आपका कोई हर्ज नहीं होगा लेकिन आपकी वज़ा से हमें और हमारे टीम को होसला अवश्य मिलेगा तो चलिए कबरों की और बढ़ते हैं पिर्णी प्रकंड अंतरगत राची दुम का मुख्य मार्ग बरमसिया के पास रविवार रात एक तेज रफ्तार कार ने तीन अलग अलग स्थानों पर तीन बाईक को जोड़दार टक कर मार दी जिससे तीनों बाईक चालक समेत आठ लोग घायल हो गए वही एक चालक की मौत घटना अस्थल पर ही हो गई वही पांच की हालत गंभीर बताय जा रही है वही अठारे वर्षी कृष्णा कुमार की रास्ते में ही मौत हो गई वही शम्शाद एवं मुजाहित को हलकी चोट लगी है बताय गया की चार पाई अवाहन ताटा इंडिका यात्री सेट के पास एक बाईक को टक कर मारी दूसरी टक कर बरहमसिया पेट्रोल पंप के पास बाईक को मारी वही तीसरी घटना बरहमसिया बैंक अफ इंडिया के पास गटी जहां एक बाईक को कार ने टक कर मारी जिसमें तीन लोग सवार थे मात्र दो किलोमेटर की दूरी पर पांच मियट में तीन घटना एक साथ हुई घटना के बाद कार का अलग अलग चक्का बलाश्ट हो गया और चालक कार छोड़कर घटना अस्तर से फरार हो गया वहीं अस्तानी लोगों की साहिता से चार लोगों को एमूलेंस के माध्यम से सामुदाइक स्वास्त के अंदर बीड़नी पहुँचाया जहां डॉक्टर साकीब ने उपचार किया तथा गंवीर हलत को देखते हुई रैफर कर दिया वहीं दोका इलाज बरमसिया के नीजी एस्पताल में ही किया जा रहा है